आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में, जिसका नाम है clinicaldentistryhub. हम वापस से आए हैं आपके लिए एक वीडियो लेके, जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैप लगाने के बाद आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी है ताकि लंबे समय तक आपके दांतों पे लगा हुआ कैप अच्छे से चल जाए। तो आज हम यही बात करेंगे इसी वीडियो में कि ऐसे कौन से पांच तरीके हैं जिससे आप अपने दांतों में लगे हुए कैप को लंबे समय तक चला सकते हैं। तो क्योंकि जब बात आती है कि आपके चेहरे पे एक सुंदर सी स्माइल और चमकती धमकती स्माइल आ जाए, तब हम जाते हैं क्राउन की तरफ। और सबसे बड़ा कारण है क्राउन को अच्छे से रखने के लिए अगर हम उसकी अच्छे से केयर करें तो वो सालों तक बहुत अच्छे से चलते हैं। तो अच्छी स्माइल कौन नहीं पाना चाहता। और अब मान लीजिए अगर हमारे आगे का दांत खराब और सड़ गया है तो हमारे दांत को वापस से वो स्ट्रेंथ एक क्राउन ही प्रोवाइड करता है ताकि हमें एक अच्छी सी चमचमाती हुई स्माइल मिल सके। तो मेरा नाम है डॉक्टर शबिस्ता जबी और आप देख रहे हैं clinicaldentistryhub. तो आइए जानते हैं कौन से वो पांच प्रमुख कारण हैं जिनका ध्यान रखकर आप एक अच्छी सी स्माइल पा सकते हैं और आप कौन से पांच तरीके से अपने जो कैप या फिर क्राउन आपके दांतों में लगा है उनकी केयर कर सकते हैं। सबसे पहला कि हमें स्टिकी और हार्ड फूड, ऐसा खाना जो हमारे दांत में चिपक जाए या इतना कड़क खाना जिसकी वजह से हमारा दांत के ऊपर जो क्राउन लगा है वो डैमेज हो जाए, वो नहीं खाना है। जैसे मान लीजिए आप कोई भी ऐसा खाना खाते हैं जैसे कैंडी, चॉकलेट्स वगैरह हो गई जो चिपक जाए हमारे दांत में, उससे क्या होता है कि वो क्राउन जहाँ पे हमारा कैप लगा है और जो हमारे गम्स, जो हमारे मसूड़े हैं उनके बीच में जाके फंस सकता है, वहाँ पर बार-बार खाना फंसेगा और जो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होगा जिसकी वजह से आपको जाके परेशानी होगी और आप कहीं ना कहीं वो क्राउन निकलवा कर फिर नया कैप लगाएंगे। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, we should avoid hard and sticky food जब हमारे दांत में कैप लगा हुआ हो। आप बाकी जगह से, बाकी तरफ से खा सकते हैं, लेकिन जहाँ कैप लगा है वहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है कि कोई भी ऐसा चिपचिपा पदार्थ वाला खाना ना खाएं जिससे चिपक के या तो कैप ही बाहर आ जाए या फिर वो हमारे मसूड़े और कैप के बीच में जाके वहाँ पर गंदगी पैदा कर दे। दूसरा है कि जहाँ पर जैसे कि नॉर्मली आपने देखा है कि लोग ब्रश भी करते हैं, फ्लॉस भी करते हैं, लेकिन कैप लगती है तो वहाँ पे फ्लॉस नहीं करते। कहते हैं कि अगर हमारा फ्लॉस वहाँ फंस गया तो हो सकता है कि कैप भी उसके साथ बाहर आ जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको वहाँ पे फ्लॉस करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जैसे कि हमारे दो दांत के बीच में खाना फंसता है, वैसे दांत और कैप के बीच में भी खाना फंस सकता है। तो वो खाने को आप निकालेंगे कैसे? वो निकलेगा फ्लॉस से, वहाँ की सफाई होगी फ्लॉस से। तो जेंटली आपको वहाँ पे फ्लॉस करना है ताकि अच्छे से वहाँ पे सफाई मेंटेन रहे।
जैसे आप नेचुरल टूथ के अराउंड फ्लॉसिंग करते हैं, वैसे ही आपको कैप के अराउंड भी फ्लॉस करना है। बट हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको temporary crown मतलब पक्का कैप मिलने से पहले जो एक temporary crown है, वहाँ दिया है तो उस समय आप हार्ड तरीके से फ्लॉस नहीं करेंगे कि ज़बरदस्ती डाल के खींच रहे हैं, क्योंकि temporary crown तो निकल भी सकता है। तीसरा कारण है कि अपनी बुरी आदतों को आपको छोड़ना है। बुरी आदत मतलब जैसे कि दांत आपको नाखून चबाने की आदत है, आप पेंसिल चबाते हैं, दांत किटकिटाते हैं तो इन हैबिट को आपको कंट्रोल करना है। और अगर आपको आदत है कि आप बॉटल का ढक्कन जो है दांत से खोलते हैं तो दांत से खोलने के के टाइम पे जब आप बॉटल का ढक्कन खोलते हैं तो ये तो आपके नेचुरल टूथ को भी डैमेज कर सकता है। तो क्राउन तो वैसे भी आर्टिफिशियल ही है तो उसको डैमेज करने में कितना ही समय जाएगा। तो जैसे ही आपका नेचुरल टूथ डैमेज है, वैसे ही आपका क्राउन भी डैमेज हो सकता है इन हैबिट की वजह से तो आपको ये हैबिट छोड़नी पड़ेगी। चौथा रीज़न है कि अगर आपको रात में दांत कटकटाने वगैरह की आदत है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए कि मुझे रात में दांत कटकटाने की आदत है। वो आपको एक ऐसे ट्रांसपेरेंट अप्लायंस पहनने को देंगे जिसे हम नाइट गार्ड कहते हैं, जिसकी वजह से आप दांत कटकटाए नहीं। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हमें पता नहीं चलता कि हमें दांत किटकिटाने की आदत है और हम किटकिटा रहे होते हैं और हमारे कैप भी लगे होते हैं। कैप लगे होते हैं, उन पर प्रेशर पड़ता है, वहाँ पे क्रैक आ सकता है, वो फ्रैक्चर हो सकते हैं। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको ऐसी कुछ आदत है तो तुरंत अपने डेंटिस्ट से जाकर सलाह ले। वो आपको या तो नाइट गार्ड बना के देगा या फिर अभी अगर इनिशियल स्टेज होगा तो रिमाइंडर थेरेपी। आगे नेक्स्ट वीडियो दांत कटकटाने पे ही आने वाला है, वो ज़रूर देखिएगा। और हर छः महीने में ऐसा नहीं है कि आपका रूट कैनाल हो गया, आपको कैप लग गया तो उसके बाद आप डॉक्टर पे ही नहीं गए। आपको हर छः महीने में लगभग डॉक्टर पे जाना है, वहाँ पे दांत के आसपास की सफाई करनी है, क्योंकि कई बार हम खुद से सफाई तो करते हैं पर इतने अच्छे से सफाई नहीं हो पाती कि वहाँ पर अच्छे से इतनी सफाई नहीं हो पाती कि वहाँ पर गंदगी ना जमे। तो कुछ ऐसी चीज़ होती है जो हम हाथ से नहीं कर पाते, फिर आपको डेंटिस्ट के पास जाके वहाँ पर रेगुलर नॉर्मल क्लीनिंग करवानी है। हर छः महीने में अपने डॉक्टर को दिखा ही लें। इसका ये मतलब नहीं है कि आपका रूट कैनाल हो गया, क्राउन लग गया और आप सोचे कि अब तो हम फ्री हैं, अब क्या ही करना है, अब तो बस कैप लग गया, नॉर्मल खा रहे हैं पी रहे हैं, ऐसा नहीं है। हर चीज़ का जब आपके नेचुरल दांत इतने ध्यान रखने पर ख़राब हो गए तो क्या एक आर्टिफिशियल दांत नहीं ख़राब हो सकता? क्यों नहीं ख़राब हो सकता? बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो ये सब बातों का आपको ध्यान रखना है। नंबर एक कि आपको कोई भी कड़क खाना और चिपचिपे पदार्थ वाला खाना नहीं खाना है। दांत के आसपास जहाँ कैप लगाएं वहाँ पर बराबर फ्लॉसिंग और ब्रश अच्छे से करना है। कुछ भी ऐसी हैबिट जैसे कि दांत किटकिटाना, नाखून कैप लगा है, पेंसिल चबाने में लगे ही हैं लगे हैं, कई लोगों को बचपन से आदत पड़ जाती है, तो ऐसा नहीं खाना करना है।
या फिर रात में दांत किटकिटाने की आदत हो ओ तो भी ऐसा आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी है और वहाँ पे एक ऐसा अप्लायंस जिसको नाइट गार्ड कहते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, वो वहाँ पर पहनना है ताकि आपके क्राउन पे किसी भी प्रकार का प्रेशर ना लगे। अब जैसे बहुत से लोग हैं कि उनको आदत होती है कि आगे कैप लगा है और नाखून चबाने की आदत तो है ही, और वो ना आगे से नाखून चबाए जा रहे हैं, चबाए जा रहे हैं। आप खुद एक चीज़ सोचो कि एक दांत जो कि सड़ने की वजह से वीक हो गया है, रूट कैनाल किया है, अब उसे स्ट्रेंथ, उस दांत को मजबूती देनी है, मजबूती देगा कैप। लेकिन आप बार बार ऐसे उस पर प्रेशर डालेंगे, जोर डालेंगे तो क्या वो कैप टिक पाएगा? नहीं। जब आपके एक नेचुरल टूथ चोट लगने से फ्रैक्चर हो सकता है तो क्या कैप नहीं हो सकती? जी हाँ, बिल्कुल हो सकती है। कई लोग कहते हैं कि हमने रूट कैनाल कराया है, कैप लगाई, अब हमारी जीवन भर की गारंटी है कि ये ख़राब नहीं होगा। ऐसा नहीं है। क्या आपने अपने नेचुरल टूथ की गारंटी ली कि वो ख़राब ना हो? तो डॉक्टर कैसे एक आर्टिफिशियल टूथ की गारंटी दे कि वो ख़राब नहीं होगा? इसीलिए ये सब बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है ताकि आगे जाके आपको इन सब चीज़ों से रिलेटेड दिक्कत ना हो। तो ये वीडियो यहीं तक रखते हैं। अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक share करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है वो subscribe कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप मुझसे जो चाहे वो पूछ सकते हैं इस वीडियो से रिलेटेड, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। I am signing it off, take care, bye bye.